आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन में हमसे ये पूछा गया है कि हमें एक्सप्लेन करना है फॉर्मेशन ऑफ एग फ्लावर के अंदर। तो दोस्तों अगर हम स्टार्टिंग से बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं ओव्यूल्स की। तो ओव्यूल्स किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं? ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं इनसाइड द ओवरी, और ये सब किसके पार्ट होते हैं? ये फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट का पार्ट होता है, हम कह सकते हैं कार्पल या फिर पिस्टिल का ये क्या होता है, पार्ट होता है ओव्यूल और ओवरी। अब अगर हम बात करें ओव्यूल का, तो ओव्यूल क्या होता है, अटैच होता है। किस चीज़ से अटैच होगा ओव्यूल? तो प्लेसेंटा से अटैच होता है ओव्यूल, और ये होल्ड करता है ओव्यूल को विद द हेल्प ऑफ, हम कह सकते हैं कि स्टॉक की हेल्प से ये होल्ड कर पाता है ओव्यूल को, और वो जो स्टॉक होता है उसको हम क्या बोलते हैं, फ्यूनिकल। देन अगर हम इसका नेक्स्ट पॉइंट देखें तो नेक्स्ट पॉइंट में क्या होता है कि ये जो ओव्यूल होता है उसके अंदर क्या होते हैं, दो स्ट्रक्चर होते हैं। इट कंटेन टू स्ट्रक्चर, और वो जो दो स्ट्रक्चर होते हैं वो किसके अंदर होते हैं, हम कह सकते हैं कि जो एम्ब्रियो सैक होता है या फिर इंटेग्यूमेंट जो होता है, इंटेग्यूमेंट के अंदर, और हम कह सकते हैं न्यूक्लियस। देन अगर हम देखें क्या होता है, तो ये जो एम्ब्रियो सेक होता है जो, जो मतलब ओव्यूल के अंदर प्रेजेंट होता है, तो ये एम्ब्रियो सेक जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है प्रोड्यूस करने का एग में, हम कह सकते हैं, या फिर एग को हम क्या बोलेंगे, ओवम बोल सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं फीमेल गैमेट, और डायरेक्टली इसके थ्रू क्या हो जाता है, वो फीमेल गैमेट का प्रोडक्शन हो जाता है, और यही इसकी प्रोसेस होती है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।